नमश्कार नमश्कार अर्टी के पाट साला पर आप शपी का स्वागत है हम डिश्कसन कर रहे थे conservation of resource पर यानि हम किस तरह resource को conserve कर सकते हैं समच्छित कर सकते हैं तो मैं बता रहा था कि जो पशुपक्षी जीव जन्तु हैं हमारे लिए बहुत ही important है क्योंकि जो ecological system है वो इन ही पर आधारिक है इन 1960-70 कंजर विशिंस्टी डिमांडे द नेशनल वाइल लाइफ प्रोटेक्शन प्रोग्राम कहा रहा है कि जो यानि जो समर्च्छड करता थे उनकी मांग थे कि एक नेशनल वाइल लाइफ प्रोटेक्शन प्रोग्राम को बनाया जाए इंडियन वाइल लाइफ प्रोटेक्शन आयक्ट वाज इंप्लिमेटे इन 1972 भारती जंगली सुरक्षा दनियम को 1972 में पाश किया गया उसे प्रोग्राम के तहत उन्हें शुरक्षा दी गई उन लोगों उन जीव जन्तों को जो शमापती के कगार पे हैं जो इंडेंजर्ड स्पेसीज में हैं शिकार को इनलीगल कर दिया गया और जंगली जन्वरों के बैपार पर रोक लगा दी गई गई गवर्मेंट ने वाइल लाइट सेंचूरीज नेशनल पार्क को इस्टेबलिस किया कई ऐसे प्रोजक्ट को गवर्मेंट चलाने लगी जिसमें फिश प्रोजक्ट हांड रेनसरस प्रोजक्ट काश्मीर स्टेज् गरियाल प्रोजक्ट एसेटिक लाइन प्रोजक्ट इन प्रोजक्ट के द्वारा इन जानवरों की शुरक्षा का कार गवर्मेंट करने लगी इसे प्रोजक्ट टाइगर को 1973 में लांच किया गया प्रोजक्ट टाइगर क्यों लांच किया गया कि धिरे धिरे जो शेर थी उनक क्योंकि इनके स्किन का इनकी टीट का ब्यापार किया जाता था लोग शौक बस इंक शिकार करते थी तो प्रोज़क्ट टाइगर को 1973 में लागभ किया गया क्योंकि प्रोज़क्ट टाइगर या टाइगर उसमें बिल्कुल शमापती के ख़ार पे थे एक वायड लाइप िंझूरी राजिस्तान में मानस टाइगर रिजर्व अक्षम में है तृत त्वेयाइड टाइगर रिजर्व केरला में है जानवरों सुनसर की जा सकते हैज तो यहां पर condition of the wildlife माफ होता है आज हम आपको forest के type के बारे में वह बताएंगे कि जंगल कितने प्रकार के होते हैं जंगल जीवों का घर होता है जितने भी wildlife पाजाते हैं वो जंगल में ही पाजाते हैं तो जंगल तीन प्रकार के होते हैं रिजर्ब जो किसी particular area में सरख्षित हो प्रोटक्टिट फारिस्ट जिनकी सुरक्षा की जाए और तीसरा होता है विलेस फारिस्ट जो गाओं में पाए जाते हैं ठीक है उसके अलावा भी अनक्लास फारिस्ट होता है जो अधर प्रदेश, महारास्ट्रा, केरला, तमिल्लाडू, उत्राखन, जम्मू काश्मीर आध जैसे आप जानते हैं जो जगली या जंगलों में रहने वाले जीव लोग होते हैं जिन्हें हम राजश्थान के अलवर डिस्टिक्स की बात करें तो लगवख 1200 हेक्टेर जो जंगल है वहाँ पर सोनचिरई नाम का जंगल है बेदेव देवख्षब सोनचिरई नाम का जंगल है जहाँ पर रूल एंड रिगुलिशन जो है वो ट्राइबल स्पीप के द्वारा बनाया गया है इसके अलामा चिपको मुमेंट्स के द्वारा चलाया गया था आप सभी लोग जानते हैं कि जो चिपको मुमेंट्स है था वो हिमाले में चलाया गया था और इसमें क्या किया गया था जो फार्मस थे बेटी बचाओ आंदोलन है ये तेहरी में चलाया गया तो कहने का मतलब है इस तरह कि जो आंदोलन थे उसे चलाकर जंगलों की शुरक्षा की गई वैसे ये जो चैप्टर है फार्स्ट ऊंड वाइड लाइफ ये आपके प्रैक्न बेस चैप्टर है ये आपको इसमें से प्रश्ट आंगे लेकिन वो थीऻरेटिकल प्रस्ट नहीं रहेंगे प्रैक्टिकल बेस रहेंगे आपको जानकारी के लिए इसमें से इंपोर्टन सीज़ें आपको मैंने बता दी और इस चैप्टर में आपको कुछ नहीं है इसका PDF आप लोगों को बहुत जल्द ही प्रोवाइट कर दिया जाएगा हमारे चैनल पर मैं बहुत जल्द इसका PDF आप लोगों के लिए लिंक चैनल पर दे दूँगा आप लोगों वहाँ से PDF डाउनलोड करके पढ़ लिएगा चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिए वीडियो को लाइक करिए अच्छा लगा तो लाइक करिए अच्छा नहीं लगा तो डिस लाइक करिए और अपने कमेंट हमें जरूर दें सब तक के लिए खुश रहिए मस्त रहिए